हेलो दोस्तों, कैसे हो आप? मैं हूं सत्येंद्र। तो इस वीडियो के अंदर अपन बात करेंगे नेचुरल Glow कैसे आए। ऐसा नहीं, इस वीडियो में ऐसा कुछ नहीं होने वाला है कि लिपापोती डॉट कॉम मैं आपको बताऊंगा कि आपको ये रगड़ना, आपको स्क्रब करना, आपको फलाना डिकड़ा कंपनी की कोई वो ट्यूब वगैरह खरीदनी है, वो लगानी है, तो ऐसा कुछ नहीं होने वाला है इस वीडियो में। नेचुरल तरीके से भी आप Glow ला सकते हैं और इसमें कोई भी चीज़ ये मैटर नहीं करती कि बंदा काला या गोरा है। लेकिन आपने कभी भी देखा होगा कि ये कोई अगर उसका जो कलर है वो फेयर नहीं है, मतलब डार्क कलर का भी बंदा है, लेकिन उसके एक तेज होता है ना, आप दूर से जैसे अपन हिंदी में बोलते हैं तेज, और उसी को Glow भी बोला जाता है, जो कि फेस पे भी हो, फेस पे ही दिख जाता है बंदा, मतलब बात करेगा दूर से, मतलब आ रहा होगा चल के तो उसकी पर्सनैलिटी बता देगी आपको। और पर्सनैलिटी को जज अपन सबसे पहले फेस से ही करते हैं, बाद में क्लोथ्स वगैरह ये सारे सब कुछ आते हैं। यही होता है वैसे, आप कितना भी छुपा लें, लेकिन मेन तो फेस से ही अपन डिफाइन और डिस्क्राइब करते हैं। तो बात करते हैं अपन फेस पे नेचुरल Glow कैसे लाया जा सकता है। इसके अंदर आपको सबसे पहले आपको ध्यान देना है डाइट का। आपको डाइट के अंदर देखो भाई, राजस्थान से हो या फिर कोई भी स्टेट से हो, दूध, दही, छाछ अवेलेबल होता ही होता है, क्योंकि इंडिया का जो टेम्परेचर है वो चेंज होता रहता है, पूरा चेंज होता रहता है। तो वो छाछ को ही कन्वर्ट कर लेते हैं अपन फिर राबड़ी के अंदर, और वो जो अलग-अलग उसके मिल्क के ही प्रोडक्ट्स हैं सारे। लेकिन आपको ध्यान देना है ये दूध, छाछ और दही, ये तो बिल्कुल लेना है आपको, क्योंकि शरीर को इसके लिए ज़रूरत होती है Glow के लिए ऑयल की, नेचुरल ऑयल। ऐसे नहीं आपने दबा के ऑयल ठोक लिया, वो उससे फिर आपके फुंसियाँ वगैरह पिंपल्स से स्टार्ट हो जाती है। काफ़ी लोगों के पिंपल्स रहती ही है हमेशा, उन लोगों की ये प्रॉब्लम है कि उनके शरीर में जो ऑयल होता है वो उसकी वजह से ये इनके पिंपल आ रही होती है। और दूसरा अपन इसको कह सकते हैं गर्मी की वजह से, गर्मी की वजह से भी पिंपल्स होने का बहुत बड़ा कारण है, जिनके गर्मी मतलब डाइजेस्ट नहीं हो पाती, क्योंकि अपन देखते हैं कई बार गर्म चीज़ें खाते हैं अगले दिन फुंसी हो जाती है, और लगातार तीन चार दिन तक खाते हैं तो पूरा फेस ही डल पड़ जाता है, ख़राब हो जाता है फुंसियों से। इसलिए पिंपल्स का तो यही है, दूध, दही और छाछ, इन तीनों का इस्तेमाल करते हैं ना तो आपके जो शरीर के अंदर की गर्मी है वो भी शांत हो जाएगी और वो निकलती भी रहती है गर्मी। तो आपको सबसे पहली चीज़ ध्यान रखनी है, दूध, दही, छाछ, ये तीनों चीज़ें तो आपकी डाइट के अंदर इन्वॉल्व होनी ही होनी चाहिए, ध्यान रखें इस चीज़ के लिए। और कभी-कभी आप अगर आपका मन कर रहा है फेस क्लीन करने का, तो क्लिनजिंग मिल्क नाम की आपने सुना होगा, क्लिनजिंग मिल्क, वो नहीं लाना है आपको। आपको क्या करना है, रात को अपन दूध वगैरह फ्रीज में रखते हैं तो उसके ऊपर जो मलाई आती है, मलाई जानते हो ना, ऊपर जो कवरिंग आ जाती है मोटी वाली, उसको थोड़ी सी निकाल लें और थोड़ा सा दूध डाल लें, मतलब हाफ़ कप आप दूध डाल लें और थोड़ी सी कॉटन लें, रुई लें और उसको यूँ डाल के फेस वॉश आपको जिससे भी करना है कर लेना पहले फेस वॉश। ऑयल अगर लगा हुआ है तो भी देखो, ये डाल के आप इसको और फिर उससे रगड़ें आप। तो देखोगे आपकी वो ना कॉटन ब्लैक पड़ जाएगी। ऐसा नहीं है कि हो सकता है पहले से भी क्लीन हो तो ना भी पड़े, लेकिन इससे आपका क्लीन हो जाएगा पूरा फेस। तो ये आप नेचुरल ये इस्तेमाल कर सकते हैं, ये बेस्ट चीज़ है, किसी को पता तक नहीं है। अगर आप शेव भी घर पे करते हैं ना तो ये थोड़ी सी आप वो मलाई वगैरह लेके वो लगा सकते हैं, मलाई को ऐसे जल्दी जल्दी लगा लें और फिर आप शेव कर सकते हैं। तो नेचुरल Glow के लिए अपन ने बात करी कि आप जो अपना मिल्क होता है उसके अंदर थोड़ी सी मलाई डाल के आप कभी-कभी फेस को स्क्रब कर सकते हैं, ठीक है। स्क्रब अलग से खरीदने की कोई ज़रूरत नहीं, फेस को इसी से आप क्लीन कर सकते हैं, आपको कोई लीपा पोती की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इससे ही आपका नेचुरल Glow जो आना है, जो ऊपर से ढका हुआ है वो तो वहाँ से आ जाएगा। और दूसरा जो मैंने बताया आपको डाइट के अंदर दूध, दही, छाछ, ये तीनों चीज़ें इंक्लूड करनी है। और थोड़े-थोड़े आप ड्राई फ्रूट्स खा सकते हैं। और ध्यान रहे अगर ड्राई फ्रूट्स अगर आपको मन कर रहा है ज़्यादा खाने का तो आप उनको एक रात पहले भिगो सकते हैं और वो वो वाले खाएंगे तो ज़्यादा अच्छा काम करेगी आपकी बॉडी में। अगर वैसे भी आप डायरेक्ट खाना चाहते हैं ड्राई फ्रूट्स तो आप खा सकते हैं, लेकिन ध्यान रहे ज़्यादा नहीं खाने होते ड्राई फ्रूट्स, क्योंकि इससे धीरे धीरे टाइम टू टाइम कोलेस्ट्रॉल बनने लग जाता है, फिर आगे बहुत सारी दिक्कतें स्टार्ट होती है। तो ध्यान रहे तीन चीज़ें मैंने आपको बता दी है। कभी-कभी आप फेस को क्लीन कर सकते हैं, आपके मिल्क के अंदर जो मलाई होती है ऊपर जो रात को फ्रिज में रखा हुआ होता है उसको लेके उससे फेस क्लीन कर सकते हैं। आप देखना कैसा डार्क पड़ जाएगा वो कॉटन जो आप इस्तेमाल करेंगे ना, रुई, वो कैसी काली पड़ जाएगी, क्योंकि क्लीन वही करता है। और जो नेचुरल ऑयल जो बॉडी को ज़रूरत पड़ती है जिससे Glow आता है, वो आपको सबसे ज़्यादा दूध, दही और छाछ से मिलता है। और कोशिश करें जो घर में ऑयल इस्तेमाल करते हैं वो आप कच्ची घानी का हो या फिर कोई भी ट्रस्टेड ब्रांड का हो जिस पे आपको ट्रस्ट है, ये चीज़। और लास्ट में कंक्लूजन देता हुआ जाता हूँ मैं आपको, इस चीज़ का परहेज करना है आपको, या no masturbation from today onwards, ये ध्यान रखना है आपको। मैस्टरबेशन से होता क्या है कि जो घी आपकी बॉडी ने जमाया है ना भाई, जो घी आपकी बॉडी ने जमाया है, फेस पे Glow आएगा और भी बहुत सारे काम होंगे जिससे आपको एनर्जी मिलती है। बैटरी से जैसे क्लॉक चलती है, आप उसमें जो सेल डालते हैं उससे ही चलती है, तो वैसे उस दही को थोड़ा रहने भी दिया करो बॉडी के अंदर, जिससे आपको Glow भी मिलेगा और आपके बहुत सारी दिक्कतें सही होती है। ये एकदम फैक्ट है। लास्ट में मैंने इसीलिए आपको ये कंक्लूजन में बताया है कि no more masturbation from today onward. तो ये ध्यान देना आपको, ये ऐसे ही नहीं है चलती फिरती बात बोल दी हो, इसके ऊपर आप और ध्यान देंगे तो आप समझ जाएंगे पूरी गणित। Thank you for watching. I hope you must have found this video helpful.